Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों पिछले कुछ दिनों से काफी चर्चा हो रही थी कि क्या उत्तराखंड की जो सरकार है uniform civil code का जो बिल है वो लेकर आएगी विधानसभा में। मैं आपको बता दूं फाइनली ये हो चुका है और आप देख सकते हो Uttarakhand tables uniform civil code bill amid opposition protest. वैसे मैं आपको बता दूं यहां पर कि भारत में अगर आप पूरे जगह पर देखोगे किसी भी राज्य में इकलौता ऐसा राज्य है that is Goa, जहां पर आपको uniform civil code देखने को मिलेगा। और इसका भी कारण यह है क्योंकि वहां पर पहले पोर्चुगीज थे, आपको पता है, तो उन्हीं के द्वारा जो सिविल कोड लाया गया था नाइनटीन सेंचुरी में, वही आपका चल रहा था। नाइनटीन सिक्सटी वन में जब गोवा पूरी तरह से भारत का पार्ट हो गया तो वो कंटिन्यू हुआ और इसी की वजह से पूरे भारत में इकलौता गोवा ही ऐसा राज्य है जहां पर आपको uniform civil code देखने को मिलता है। लेकिन अब यहां पर क्योंकि उत्तराखंड में आपको पता है बीजेपी की सरकार है और उनके पास पूर्ण बहुमत है और वो उत्तराखंड के अंदर यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करेंगे और ये जो बिल है बहुत जल्द पास हो जाएगा। लेकिन इसके अंदर कौन कौन सी मेजर चीजें हैं जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए वो मैं डिस्कस करने वाला हूं, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप में से जो भी लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं हमारा फाउंडेशन बैच लेना मत भूलिएगा, क्योंकि ये एक ऐसा बैच है जिसके अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की तैयारी आपको सिंगल बैच में कराई जाती है। इनफैक्ट इसके अंदर आपको पर्सनल मेंटर भी अलॉट किया जाता है ताकि ताकि कभी भी कोई भी प्रॉब्लम हो आप अपने पर्सनल मेंटर से डायरेक्टली टच में रहेंगे। इसको अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करिए कोड ANKITLIVE ताकि आपको Maximum discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है। देखिए, उत्तराखंड की गवर्नमेंट ने कल वहां की स्टेट असेंबली में विधानसभा के अंदर जो बिल है यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर उसको प्रेजेंट कर दिया। और ये बेसिकली आपको पता है जो चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी, उन्होंने इलेक्शन, इनफैक्ट पूरा जो बीजेपी अगर आप देखोगे पिछले दो इलेक्शन से वो बार बार ये कह रहे थे कि अगर वो चुनकर आते हैं तो उत्तराखंड में वो यूनिफॉर्म सिविल कोड लेकर आएंगे। और उनका ये कहना है, जब ये प्रेजेंट कर रहे थे उनका ये कहना था कि ये सभी सेक्शंस ऑफ सोसाइटी के लिए अच्छा होगा और साथ ही साथ जो पीएम मोदी का विजन है सबका साथ सबका विकास, एक भारत श्रेष्ठ भारत, उसके भी विजन को एक तरह से पूरा करेगा। वैसे मैं आपको बता दूं उत्तराखंड की सरकार ने यहां पर एक कमेटी का गठन किया था, पैनल का, जिसको हेड किया जा रहा था बाई रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज रंजना प्रकाश देसाई जी के द्वारा। और मैं आपको बता दूं इसमें काफी डिले भी हुआ है, ये जो कमेटी को काफी एक्सटेंशन भी दिया गया है और इन्होंने फाइनली यहां पर ये ड्राफ्ट निकाला जो कि चार वॉल्यूम में देखने को मिलेगा। इसमें टोटल सात सौ उनचास पेजेस हैं। साथ ही साथ इसमें बहुत से लोगों के रिकमेंडेशंस भी हैं। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं Two point three lakh pieces of written feedback online यहां पर इस कमेटी के पास आया था। इसके साथ साथ इस कमेटी ने, इस पैनल ने सत्तर से ज्यादा पब्लिक फोरम्स जो हैं वो ऑर्गेनाइज किए गए थे। साथ ही साथ यहां पर जो मीटिंग्स हैं पैनल मेंबर्स की आपस में एक एक जो बातें हैं वो यहां पर रिकॉर्ड की गई है। और मैं आपको बता दूं साठ हजार से ज्यादा लोगों के साथ मिलकर ये जो पूरा ड्राफ्ट है फाइनली प्रिपेयर किया गया है और उसी ड्राफ्ट को आप कह सकते हो यहां पर बिल के फॉर्म में जो सरकार है वो लेकर आई है। ऑब्वियस सी बात है यहां पर बिल को वहां के विधानसभा से पास होना होगा और फाइनली जो गवर्नर हैं उनके हस्ताक्षर चाहिए होंगे और फाइनली ये Uniform Civil Code Uttarakhand के अंदर लागू हो जाएगा। और अगर ऐसा होता है तो उत्तराखंड, जैसा मैंने आपको बताया, देश के अंदर दूसरा ऐसा राज्य बनेगा जो इसको इंप्लीमेंट करेगा। लेकिन अगर हम इंडिपेंडेंस के बाद से यूजुअली देखें, मतलब नए सिरे से ये पहला राज्य होने वाला है, क्योंकि गोवा वाला मैंने आपको बताया वो पोर्चुगीज वाला जो सिविल कोड चल रहा है वही वो कंटिन्यू हो रहा था। खैर यहां पर सबसे पहला तो क्वेश्चन यह है कि Uniform Civil Code का मतलब क्या है। देखो मैं आपको बता दूं, देश भर में अगर आप देखिए जो क्रिमिनल से रिलेटेड लॉज हैं वो सभी के लिए सेम है। मेरा कहने का मतलब है कि अगर मान लो कोई हिंदू अगर किसी की हत्या करता है या फिर कोई मुस्लिम किसी की हत्या करता है, तो ऐसा तो है नहीं कि हिंदू को कोई और सजा होगी, मुस्लिम को कोई और सजा होगी, वो दोनों के लिए सजा सेम है, राइट। तो वो क्रिमिनल वाले सारी चीजों में सेम है। इनफैक्ट सिविल मैटर्स में भी अगर आप देखोगे बहुत सी चीजें आपको यूनिफॉर्म मिलेंगी, क्योंकि यहां पर लगातार अमेंडमेंट लाए जाते हैं, लॉज में चेंजेस किए जाते हैं। लेकिन जो पर्सनल चीजें हैं, जो पर्सनल मैटर्स हैं, जैसे marriage, divorce, adoption, inheritance, succession, ये जो सारी चीजें हैं उसमें आपको कुछ हद तक डिफरेंस देखने को मिलता है। मतलब मुस्लिम्स में कुछ और लॉज फॉलो किए जाते हैं, हिंदूज में कुछ और किए जाते हैं। तो ये सारी चीजों को यूनिफॉर्मिटी में लाना, एक कानून लाना, उसी को Uniform Civil Code कहा जाता है। खैर यहां पर एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अगर हम हाईलाइट्स की बात करें, सबसे पहली चीज आपको ध्यान में रखना है कि इस बिल के अंदर जो ट्राइबल कम्युनिटीज हैं उनको इससे बाहर रखा गया है। मतलब कि आपको एक चीज समझना पड़ेगा कि आ, काफी क्रिटिसाइज किया जा रहा था कई ट्राइबल कम्युनिटीज के द्वारा कि हमारी एक अलग प्रथा हो रही है, हम बहुत लंबे समय से अपने ही कस्टम्स को फॉलो करते आ रहे हैं, तो हम Uniform Civil Code को मानेंगे नहीं। ऐसा कई बार सुनने को आया था ट्राइबल कम्युनिटीज की तरफ से। और इसी को ध्यान में रखते हुए बिल में अगर आप देखोगे तो साफ साफ लिखा हुआ है, nothing contained in this code shall apply to the members of any scheduled tribes. तो किसी भी स्केड्यूल्ड ट्राइब्स के ऊपर ये Uniform Civil Code लागू नहीं होगा, ये आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि बोला यह जा रहा है कि उनके पास यूनिक कस्टमरी प्रैक्टिसेस हैं जो कई सैकड़ों वर्षों से वो चल चलाते आ रहे हैं और उसको सरकार छेड़ना नहीं चाहती। तो सबसे पहला ये हो गया। फिर दूसरा बिल के अंदर जो इंपॉर्टेंट हाईलाइट है दोस्तों वो ध्यान में रखना है, लिव इन रिलेशनशिप को लेकर काफी चर्चा की गई है। लिव इन रिलेशनशिप का मतलब यह हुआ कि अभी आप आप एक दूसरे से शादी नहीं किए हो, एक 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 बॉय है और एक गर्ल है, वो आपस में अभी शादी नहीं किए हैं, लेकिन फिर भी वो निर्णय लेते हैं कि वो एक साथ रहेंगे। और आपको पता ही है कि जैसे जैसे ज़माना मॉडर्न होते जा रहा है, लोग इस चीज़ को एक्सेप्ट करते जा रहे हैं मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में।
कई जगह आपको देखने को मिलेगा लिव इन रिलेशनशिप का कॉन्सेप्ट। तो यहां पर इस बिल में उसको बैन नहीं किया गया है, उसमें बस ये बोला जा रहा है कि अगर आप लिव इन रिलेशनशिप में हो तो आपको आपके अंडर में जो भी रजिस्ट्रार आता है उसके पास जाकर आपको एक स्टेटमेंट सबमिट करना होगा और बताना होगा कि आप लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं। अब इसका कारण ये दिया जा रहा है क्योंकि आपको पता है अगर मान लो मैरिज होती है, शादी होता है, तो अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आती है, दिक्कत आती है, कोई इल्जाम लगता है, तो आपका लीगल तरीके से आपका फॉलो किया जा सकता है, उसको रिजॉल्व किया जा सकता है। लेकिन लिव इन रिलेशनशिप अब कहीं पर रजिस्टर तो है नहीं, तो सरकार इसलिए कह रही है कि हम चाहते हैं कि एक एक उसको फॉर्मल रूप दिया जाए। भले ही आप शादी मत करो, अगर आप साथ रहना चाहते हो रहो, लेकिन आपको पास में ही जो रजिस्ट्रार है उनके पास बस जाकर बताना होगा, स्टेटमेंट देना होगा कि आप लिव इन रिलेशनशिप में रहते हैं। अब देखिए इससे होगा क्या, अगर आप जाकर अपने रजिस्ट्रार के पास बोलते हो कि आप रिलेशनशिप में रह रहे हो, इससे क्या होगा कि सरकार ये देखेगी कि कहीं यहां पर मान लो जो लड़की है, जो गर्ल है, वो माइनर तो नहीं है, वो अट्ठारह साल से कम तो नहीं है। और साथ ही साथ ये भी देखा जाएगा कि आप जिनके साथ रिलेशनशिप में हो, हज, आ, मतलब जो पर्सन है, गर्ल या बॉय, वो किसी और के साथ तो शादी नहीं कर रखा है पहले से। तो ये छोटी ये जो कुछ चीजें हैं उसकी जांच एक तरह से कर ली जाएगी कि हाँ वो सब नॉर्मल है, दोनों दोनों ने शादी नहीं की है, लेकिन दोनों दोनों ने निर्णय लिया है कि वो साथ रहेंगे और दोनों अडल्ट हैं। तो ये बस इंश्योर किया जाएगा और आप आपको वो अलाउ कर दिया जाएगा कि आप लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं। अब क्वेश्चन ये है कि यहाँ पर कितने समय में आपको बताना होगा। देखिए एक समय एक महीने का टाइम दिया गया है कि आप एक महीने से ज़्यादा नहीं ले सकते। अगर आप लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हो और एक महीना बीत चुका है और सरकार को पता चलता है कि आपने इसको रजिस्टर नहीं किया, मतलब रजिस्ट्रार के पास जाकर बताया नहीं है इस चीज़ को, उसके लिए आपके ऊपर सजा हो सकती है। कितनी? यहाँ पर दस हजार तक का फाइन भी लग सकता है, तीन महीने की यहां पर जेल की सजा हो सकती है, या फिर दोनों हो सकता है। और एक और चीज ध्यान में रखिएगा, अगर मान लो लिव इन रिलेशनशिप अगर टूटता है, अगर आप डिसाइड करते हो कि आप साथ नहीं रहोगे, तो उसके बारे में भी फिर आपको बताना पड़ेगा कि अब आप साथ में नहीं हो। ठीक है, तो ये एक चीज हो गया। फिर दूसरा यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट हाईलाइट बताया जा रहा है इस बिल के अंदर, वो है पॉलीगैमी के ऊपर बैन लगा दिया गया। जी हाँ, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आपको समझना है। एक्चुअली अगर मैं आपको सिंपल भाषा में बताऊं तो आपको पता होगा मुस्लिम्स में यहां पर एक से ज्यादा शादी अलाउड है, और अलाउड का देखो हिंदूज में भी है, लेकिन आपको अपने वाइफ से पहले हिंदूज में जो है आपको डाइवोर्स लेना पड़ता है, तलाक लेना पड़ता है, तभी आप दूसरी शादी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपकी ऑलरेडी वाइफ है फिर आप दूसरी शादी करो फिर तीसरी करो। लेकिन मुस्लिम्स में आपने देखा होगा यहाँ पर कि वाइफ है ऑलरेडी और साथ ही साथ यहाँ पर दूसरा शादी, I think शायद ये चार शादी अलाउड है। देखो मुझे एग्जैक्ट जानकारी नहीं है, आप में से जो भी मुस्लिम दोस्त हैं मुझे बता सकते हैं कि आपके इस्लाम में कितनी शादी अलाउड है एक बार में। तो यहाँ पर क्या है कि बेसिकली मेरा कहने का मतलब है कि आपको तलाक नहीं देना है फिर भी आप शादी करो। तो ये जो बाइगैमी और जो पॉलीगैमी है उसके ऊपर एक तरह से प्रोहिबिशन लगा दिया गया, वो आप नहीं कर सकते, ठीक है। और इसको लेकर सरकार का तर्क है कि जो मुस्लिम महिलाएं हैं वो बहुत ज़्यादा चिंतित रहती थी, उनको हमेशा डर लगा रहता था कि उनका जो शोहर है, जो पति है, वो दूसरी शादी कर लेता था। तो इसको लेकर सरकार का कहना है कि हम इसको प्रोहिबिट कर रहे हैं, बैन लगा रहे हैं। फिर तीसरा जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हाईलाइट, अगेन इसको ध्यान से समझिएगा, डिग्री ऑफ प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप। अब आपको पता होगा हिंदू मैरिज एक्ट के अंदर क्या है, यहां पर आपका जो पार्टनर होगा वो कॉमन एंसेस्टर नहीं हो सकता। अक्सर आपने सुना होगा हिंदू मैरिज में जो कहा जाता है ना, गोत्र सेम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहां पर क्या है कि जो कॉमन एंसेस्टर्स हैं वो सेम नहीं होने चाहिए आपके, तो वो वो अगर चीज है तो आप शादी नहीं कर सकते हिंदू मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग। लेकिन आपने देखा होगा मुस्लिम्स में क्या होता है, कजन्स में भी शादी हो जाती है, राइट। तो यहां पर अब बिल में क्या कहा गया उस चीज को, क्या उस चीज को बैन कर दिया गया मुस्लिम्स में? नहीं, उसको एक्सेप्शन कर दिया गया है। मतलब कि जो जैसे चल रहा है वो वैसे ही चलेगा। मतलब मुस्लिम्स में अगर जो कजन्स में शादी हो जाती थी, आ, मतलब कि जो डिग्री ऑफ प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप था हिंदू मैरिज एक्ट में, उसको थोपा नहीं गया है मुस्लिम्स के ऊपर। तो ये चीज शॉर्ट में आप I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। फिर इसके साथ साथ एक और चीज जो कंटिन्यू की गई है वो है आपका जो एज है वो आपका सेम रहेगा। मतलब कि वुमेन के लिए अठारह इयर्स और मेन के लिए इक्कीस इयर्स मिनिमम जो एज होता है शादी का वो आपका सेम है। फिर इसके साथ साथ और मुझे लगता है कि जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एक प्रोग्रेसिव स्टेप है, एक रिफॉर्म है बेहतरी की तरफ, वो है आपका children born out of wedlock. Wedlock का मतलब होता है कि आप शादी कर लेते हो लेकिन आपने शादी नहीं की है, और जैसे मान लो अभी लिव इन रिलेशनशिप की हम बात कर रहे थे, अगर उसमें अगर बच्चा हो जाता है, आपने शादी नहीं की है फिर भी बच्चा हो जाता है, या फिर आप एक सिंगल मदर हो आपको बच्चा हो जाता है, ठीक है, तो उस केस में यहां पर हमारे सोसाइटी में और इनफैक्ट कानून वगैरह में भी आप अभी तक देखोगे तो उस बच्चे को इलेजिटिमेट चिल्ड्रन करके बुलाया जाता था। अब आप खुद सोचिए उस बच्चे की क्या गलती है, यहां पर उसको इलेजिटिमेट बोलना, ये शब्द यूज करना क्या सही है? बिल्कुल भी नहीं। तो यहां पर क्या हुआ है कि इस यूनिफॉर्म सिविल कोड के अंदर जो इलेजिटिमेट इलेजिटिमेट चिल्ड्रन वाला कॉन्सेप्ट है उसको हटा दिया गया। अब इसमें होता क्या था कि मान लो अगर आपकी शादी हुई है, बच्चा हुआ है, तब तो ठीक है, मान लो उसमें बच्चे को जो भी राइट्स वगैरह मिलना है वो मिल जाता था। लेकिन इस वाले केस में यहां पर शादी नहीं हुई है फिर भी बच्चा हो गया, तो उस केस में जो बच्चे को राइट्स वगैरह मिलते नहीं थे। ऑल्दो कोर्ट वगैरह में अगर आप देखोगे जुडिशरी के अंदर वो हक दिलाने की कोशिश की गई है कई बार, लेकिन स्टिल यहां पर जो कॉन्सेप्ट है ना इलिजिटिमेट इलिजिटिमेट चाइल्ड का, वो अभी भी आपको देखने को मिलेगा समाज के अंदर। तो उसको एक तरह से हटाने की कोशिश की गई और मुझे लगता है कि इस बिल में ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है और एक प्रोग्रेसिव स्टेप है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स थे जो मैं आपको बताना चाहता था, और भी कुछ कुछ चीजें हैं लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें थी जो मैंने आपको बताया। अब इसको देखते हुए यहाँ पर जो बीजेपी के लेजिस्लेटर्स, आपको पता ही होगा कि उत्तराखंड के अंदर टोटल सेवेंटी मेंबर्स हैं वहां की असेंबली में, और बीजेपी के पास मतलब पूर्ण बहुमत है, सैंतालीस सीट्स हैं उनके पास। तो मोस्ट प्रोबेबली ये जो बिल है वो पास हो जाएगा। और इसी को देखते हुए जो धामी है, जो चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा कि Uttarakhand would become the first state to implement uniform laws। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया था दोस्तों, गोवा सबसे पहला राज्य है, लेकिन स्टिल आप कह सकते हो कि आज के टाइम में मतलब क्योंकि गोवा का पहले से चलता आ रहा होगा पोर्चुगीज वाला, तो एक तरह से ये उत्तराखंड पहला स्टेट बन जा रहा बनने जा रहा है जहां पर यूनिफॉर्म सिविल कोड लाया जाएगा। अब क्वेश्चन यहां पर यही है कि क्या इसको और भी राज्य अपनाएंगे, क्या ये एक टेम्पलेट बनने वाला, ये सबसे बड़ा प्रश्न है। क्या आगे चलकर आसाम में, क्योंकि आसाम में भी जो हिमंत बिस्वा शर्मा है वो भी इसकी काफी चर्चा कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ आप देखिए यहाँ पर जो ऑपोजिशन है उन्होंने पूरी तरह से इसका विरोध किया है। और साथ ही साथ एक और चीज कहा है कि देखिए उत्तराखंड के अंदर जो आप ये बिल लेकर आए हो, आपने बस दो दिन पहले ये बिल लाया और आपने हमें पढ़ने का मौका नहीं दिया और आप जल्दी से इसको पास कराना चाहते हैं। तो इसको आपके पास तो बहुमत है, आप आराम से भी चाहते तो पास करा सकते थे। बस आप अभी जो लोकसभा का चुनाव आने वाला है वो एक पोल गिमिक के तौर पर आप इसको लाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा आरोप ओपोजिशन की तरफ से लगाया गया। खैर आपका क्या सोचना है इसको लेकर आ, मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हैं which of the following countries has implemented uniform civil code, इन चारों कंट्रीज में से? और इसका जो राइट आंसर है आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।